प्रभू, राम, देव, भगवान, अल्ला, खुदा, ईश, आदी, नाम, एक ही शक्ति के हैं वो कैसा है, कहा है, कैसे मिलता है, किसने देखा है ये प्रश्णवाचक चिन, पूर्ण रूप से हटाने के लिए अवश्य सुनिये जगत गुरू, तत्व दर्शी संतराम पालजी महराज के अम्रित वचन, सर्व पवित्र धर्मों के, पवित्र शास्त्रों के आधार पर की महत्तव भूआ SPD, थिए WHO ह मिलता पर देखा है बोलो सत्गुर्देव की जय, बंदी छोड़ कबीर परमेश्वर जी की जय, बंदी छोड़ गरीब दास जी माराद जी की जय, स्वामी राम देवानंग जी गुरु माराद जी की जय, गरीब नमा नमा सत्पुरशकों नमस्कार गुरु की नहीं, सुर नर्मोनी जनसा दुआ संतों सर वस्ती नहीं, सत्गुरु साहब संतसब डंड़ा तंपरणाम आगे पीछे मज हुए तिनकुजा कुरवान, नराकार निर्विसम काल जाल वेवंदनम निरलेपम निज निर्गुनम अकल अनुप बेशंदनम, सो हम सुर्ती समापतं सकल समाना निर्तले उजवल हीरं बरहर दमं बेपरवा अथा है वार पहर नहीं मज़तं, निर्विसम रेशद होई गनतायक गलताना करो अनुगरसोई पारस पदपरवाना, आधि गनेसमनाउं गनतायक देवन देवा, चर्नकमलो लाउं आधनत करुशेवा, प्रम्सक्ती संगीतं रिजित दातासोई आवगत गुने अतीतं सत पुरश निर्मोही जगदं बाजगदेसं, मंगल रूप मुरारी तनमन अर्पों सीसं बग्ति मुक्ति भंडारी, सुर्नर मुनिदन धावें, ब्रमा विश्णो महेचा, सेश सेश मुक गावें, पूजे आध गनेशा, इंदर कुबेर सरी खाहा उबर अनदर हम राय जावें, समर्त जीवन जी का मनी चापल पावें, तेतिस कोटिया धारा, जावें सेंस अठासी, उतरें भावजल पारा, आकट है यम की फांसी, कर जोरूं विंती करूं धरूं चरण परसी से, गुरू जी राम देवानंद जी माहराज ने दियो नाम बक्सी, कोटी कोटी सिजदा करूं हूँ, कोटी कोटी पर नाम, चरण कमल मैं राखियो मैं बांदी जाम गुलाम, कुत्त हों गुरु देव का, राम पाल दास का नाम, उंगले प्रेम की जेवडी, जाखे तो वाजाओं, तो तो करो तो बावडू, दूर दूर करो तो जाओं, जो राखो तो हीर हूँ, जो देव सुखाँ, सात द्वीप नो खंड में, गुरु से बड़ा न कोई, करता करे न कर सके, गुरु कर सुखुए, गुरु गोबेंद दोनों खडे, काके लागूं पाए, बलिहारी गुरु आपना जिन, गोबेंद दियो मेलाए, गुरु बड़े गोबेंद से, मन में देखि विचार, अरी सुमरे वो वार है, गुरु सुमरे होए पार है, जै इब कैसते गुरु मिले, सब दुखे आखों रोए, चरन उपर सीस धरूं, कहूं जो कैनी होए, कबीर गुरु जी मिलेंगे, पूछेंगे कुसलाते, आदि अंत की सब कहूं, अपने दिल की बाते, गुरु जी तुम ना भूलियो, चाहे लाखे लोग मिल जाएं, हमसे तुमको बहुत हैं, तुमसे हमको ना हीं, तुमरे भी सारे क्या बने, मैं किस की सरण में जाएं, सीव बिरंच मुनी नारद, तिनके हर देना समाँ, अव गुण किये तो भोत किये, करत ना मानी हारे, बावे बंदा बक्स दियो, बावे गर्दन उताओर, अव गुण मेरे बाप जी, बक्सो ग्रीव नवाज, जो मैं पूत कपूत हूँ, बहुरे पिता कूलाज, मैं अपरादी जनम का, नकसिक बरे विकार, तुम दाता दुख बंजना, मेरी करो सबर, सूरत करो ममसाईया, हम है भवजल माही, आप ही बैजावांगे जो, तुम न पकड़ोगे बाप, बंदी छोड़े दयाल जी, तुम तक हमरी तोड़े, जैसे काग जहाज का, सुझत और न ठोड़े। परम पिता परमात्मा, पूरन ब्रम, सर्वय स्रिष्टी रचनहार कवीर देव जी, यह हम सभी आत्माओं के जनक हैं, यह हमारे पिता हैं। परमात्माओं आप जी का सोबा गया है, कि आप जी को परमात्मा की यह कथा सुनने को मिली, यह समय भी परमेश्वर कबीर जी दुवारा ही आपको यह बक्सीस करवाया गया है। परमात्मा कबीर देव जी, हमें यह ग्यान कराने के लिए सतलोक से चल कराते हैं, कि आप जी यहां गलत सथान पर रह रहे हो, यह लोक ठीक नहीं है। यहां कोई भी पराणी सुखी नहीं रह सकता। इस लोक की ऐसी विरस्था है, यहां कोई भी सुखी नहीं रह सकता। और सबकी मर्टू होती है, जनम भी होता है। फिर परमेश्वर ने हमें बताया कि आप यहां के रहने वाले नहीं हो, यहां तो आप अपने किये हुए कर्म की सजा भोगने आए हुए हो। यहां इस काल भगवान अर्थात ब्रहम के विद्धान अनुसार, तो आप जी अपना सुख और दुख दोनों का मिस्रन यहां पर भोग रहे हो। परमेश्वर के विद्धान अनुसार, यहां कोई सुख नाम की वस्तू नहीं है। आप जी केवल यहां दुख भोगने के लिए ही यातना सेहन कर रहे हो। पुनात्माओं, जब तक हमें यह ग्यान नहीं था, के हमारा कहीं और ठिकाना है, तब तक तो हमें यही फाइनल लगता था, अन्तिम ज़स्त था, यही थी, के संतान होगी, संतान की फिर परवरिस करेंगे, इनका विवहा करेंगे, फिर भगवान इनको संतान देवे, फिर हमारी मर्टू बेसक हो जाए, नो प्रोब्लम। हमने के वर इतना ही मान रखा था, और जहां तक कोई अध्धात्मिक ज्ञान देने वाला हमें मिला, कोई संत्रिसी मंडलेश्वर या कोई महेंत्र, उन्होंने हमारे को श्री ब्रमाजी, श्री विष्णुजी, सुप्रिम पाऊर बता दिया, इन ही को सर्वेस्वर, पूरन प्रमात्मा , मरत तुन्ज, कालज्य, सरवज्ज AND और यही सारी सिरिस्टी के मालिक ये ग्ञान हमें बता दिया, तो जो पुनियात्मा है प्रमात्मा को चाहने वाली थी, वो उन नकली गुरुवों के द्वारा रिसी महरिशियों के द्वारा बताएगे लोक वेद के आधार से इन ही भगवानों तक सीमित रहे और जिस कारण से कोई भी प्राणी मोक्स प्राप्त नहीं कर सका हम यहीं पर जनम और मर्टू के विद्धान अनुसार करमों का जैसा भी किया हुआ करम आपको भोगना पड़ता है इस विद्धान अनुसार हम इस काल के ही लोक में जनमते मरते रहे और जब तक जनम और मर्टू है तब तक कोई प्राणी सुखी नहीं हो सकता जब तक यह प्राणी सुखाल के लोक में है इस काल के अर्थात ब्रह्म के 21 एक ब्रमांड हैं 21 एक ब्रमांड के अंदर हम रह रही हैं ऐसे ऐसे 20 ब्रमांड और हैं एक ब्रमांड के अंदर जिसमें हम रह रही हैं इसमें 14 लोक हैं और ये तीन लोक पर्थवी लोक पाताल लोक और स्वर्ग लोक जिन पर प्राणी हैं ये उन 14 लोकों से अन्डे हैं इन तीन लोकों के उपर प्रथवी लोक स्वर्ग लोक और पाताल लोक इन के उपर इन तीनों प्रभू का अध्रिपत्य है ब्रमा रजोगुन है विष्मू सतोगुन और सिर्तमुगुन है इन तिनों भगवानों का एक एक विभाग है पर्भु का स्वामी का पर्भु कहो स्वामी कहो इन को राम कहो ये एक-एक विभाग के स्वामी है रजोगुन विभाग के बिर्माजी इन तीन लोकों पर इन इस बिर्माजी का अपना परभूतव है केवल एक विभाग के मनीश्टर है और श्री विष्णु जी जो सतोगुन है इनका भी तीनों लोकों में एक-एक विभाग का अधिपत्य है इस तमोगुन विभाग के ये स्वामी है मनीश्टर है इन तीन लोकों पर इनका स्वामी तव है और तमोगुन श्री शिवजी है इनका भी इन तीन लोकों के उपर पिर्थवी लोक एक स्वर्ग लोक और नीचे एक पाताल लोक इन तीन लोकों के उपर भगवान शिवजी भी एक विभाग ये मनीश्टर है बाकी जो सेश चौदह लोक इन से भिन है और ब्रह्म लोक है उस ब्रह्म लोक के अंदर इस 21 ब्रभांड के स्वामी ब्रह्म ने एक ऐसा गुप्ट सथान बना रखा है जहां ये केवल स्वाम ही रहता है और साथ मैं अपनी पत्नी दुर्गा को रखता है उस सथान पर अन्य कोई भी प्राणी नहीं जा सकता इसे अपनी सकती से ऐसी विश्था कर रखी है शिद्धी से एक ब्रह्मांड के अंदर ये इनका पिता जो ब्रह्म है ब्रह्मा विश्ण महिस जी का ये एक ब्रह्मांड का मुख्य मंत्री समझों ये तीनों देवता रजगुन ब्रह्माजी सत्गुन विश्णुजी तमगुन शिवजी ये विभागिय मंत्री समझों और ऐसे ऐसे 21 ब्रह्मांड हैं इस ब्रह्म के जिसको सरपुरस भी कहते हैं जिसको सरव्रह्म भी कहते हैं जिसको जोट सुरूपी निरनजन अर्थात काल भी कहते हैं जो शिरी मद भगवत गीता अज्धाय नमबर 11 के स्लोक नमबर 32 में स्विम्स विकार करता है कि मैं काल हूँ अर्जुन और सब को खाने के लिए आया हूँ अब परवर्थ हुआ हूँ और तू नाद युद्ध करेगा तो भी मैं इन सब को नास कर दूँगा पुनातमाओ अभी तक हमें अध्यात्म ग्यान का बिलकुल पता नहीं था क्योंकि अध्यात्मिक जो ग्यान है ये बहुत ही जटिल है जटिल किसके लिए है जिसके पास तत्व ग्यान नहीं है जिसके पास तत्व ग्यान है ये बहुत ही आसान है अब जैसे अभी तक सभी ये कहा करते थे कि गीता जी का ग्यान श्री किरसन जी ने बोला है श्री किरसन जी वहाँ विद्वान अवस्य थे लेकिन उस श्री किरसन जी में परवेस करके जैसे प्रेत परवेस कर जाते हैं ऐसे इस कालने युगीता जी का ग्यान सुनाया और साथ में युद करवाया ड्रादम का के पुन्यात्माओं यदि हम स्रीकरसन जी के दोवारा ये ग्यान बोला हुआ माने तो स्रीकरसन जी तो बहुत ही सतोगुन यानि नेक आत्मा थे विष्णु जी वाली आत्मा ही स्रीकर्शन रूप में आउत्री थे बर्गूर सीने विष्णु जी के चाती में सीने में लात मार गी थी तो भी भगवान कुरुद नहीं हुए थे ये इतने सहन सीद वेक्ती है ऐसे सहन सीद परभू है और फिर वो ये कहे अरजुन मना करता है मैं युद नहीं करूंगा और स्रीकर्शन जी कहे तो युद कर ले यानि ग्यान से नहीं माना तो फिर ड्रा धमका के ऐसा विक्राल रूप दिखा के युद करवा कर ही छोड़ा तो स्री किरसंद जी का इसमें कोई रोल नहीं था क्योंकि अज्धात्मी की ज्यान को समझना जन साधारन के वसकी बात नहीं श्वयम प्रमेश्वर आते हैं कबीर देव जी वो सर्वै सिरिष्टी रचनहार वो ही हमें बताते हैं तो ये काल जो है ये ब्रह्म है अभी तक जितने भी महरिशी हुए हैं वो यही कहते आए हैं कि ब्रह्म सुप्रिम पावर है ब्रह्म सर्वोच वर्गवान है अब श्रीमद भगवत गीता हमारा एक पवीत्र और परमानित सद्गरंथ है इसमें श्रीमद भगवत गीता ज़्धाय नंबर पंदरा के सलोक नंबर एक से चार में और सोला और सत्रा में तीन परभुओं की तीन ब्रह्म की सथीची बताई है गिता जिद्धाया नमर 8 के स्लोक नमर 1 में अरजुन ने प्रसंद किया कि हे प्रभु आपने जो अज़्धाया नमर 7 के स्लोक नमर 29 में 29 में का है कि जो विक्ति उस्तत ब्रम से प्रिचित है और सारे अज्धातम ग्यान से प्रिचित है सभी कर्मों से जो प्रिचित है वह केवल जरा और मरन से छूटने का ही परियतन करता है जो तत ब्रम से प्रिचित है और समपुर्ण ज्धातम से प्रिचित है और जो सभी कर्मों से प्रिचित है वो साधक केवल जरा और मरन जरा मेन वरदवस्था बुड़ापपा और मरन माने मर्चूर इन से छूटने का ही प्रियतन करता है और यहां संसार की कुछ भी वस्तूर नहीं मांगता आठमेजह के पर्थम सलोक मारजून ने कहा फिर वगवन किम ततबरम वो ततबरम क्या है और किम अजातम और किम करम पुरुशोतम अब वो ततबरम है क्या तो गीता जी अज़ह नमबर आठ के सलोक नमबर तीन में गीता ग्यान दाता यह काल उतर देता है कि वो परम संसकर्थ जानते थे अज्ञातमी ज्यान नहीं जानते थे और हम इनको विद्वान इसलिए मान बैठे कि यह संसकर्थ भासा जानते हैं इसलिए इन्हों ने सद्गरंथों को सही समझा है और यह जो हमें हमारी भासा में जो भी किसी भासा से प्रीचित है उस भासा में जो अन्वाद करके हमें सुना रहे हैं ग्यान सुना रहे हैं ये सही है और सद गरंथों का है लेकिन बात इसके विप्रित थी वो संस्कृत भासा अवस्य जानते थे लेकिन सद गरंथों से प्रिचित नहीं थे अध्यात्म ग्यान से प्रिचित नहीं थे श्रीमत भगुत गीता अज्धाय नमबर पंदरा के सलोक नमबर एक से चार में सोला और सत्रा में सफ़श किया हुआ है के तीन परमात्मा हैं और पूरे संसार रुपी वर्क्स का विवरन दिया है जैसे प्रमेश्वर कबीर देव जी ने स्विम आ करके यह ग्यान दिया था गीता जीवाला अपनी सिंपल लेंग्वेज में साधान भासा में लेकिन इन नकली रिसी महरिसी और गुरूओं ने प्रमात्मा के इस यथार्थ ग्यान को हमें सविकारिय नहीं होने दिया ये कह करके कि कबीर जी ऐस इख्षित है और ये सद गरंथों से परिचित नहीं है ये जो बोल रहे है ये जूट बोल रहे है उसमें प्रमात्मा कहा करते थे कि निरंजन धन तेरा दरवार जातनिक निनाए विचार कह कबीर श्णो विसादो यां सब उल्टा ब्रहार और साच्चे को तो ये जूटा बताओं ये इन जूटों का इतवार ने धन तेरा दरवार प्रमेश्वर उसी समय कहा करते थे कि ये जूटे हैं ये रिशी महरिशी तुमारे गुरू ब्रहमन इनको सद्गरंथों का ग्यान नहीं है विर्मा विश्रो महिस अजरो अमर नहीं है ये नासवान है इनकी जनम मरत्यू होती है ये ये तुमें मोक्स नहीं दे सकते ये सद्गरंथों से परिचित नहीं है सद्गरंथों मैसा कहीं नहीं लिखा है कि विर्मा विश्रो महिस की जनम मरत्यू होती है जबकि सद्गरंथों के अंदर तो पूर्ण प्रमान है ये कि इनकी जनम मरत्यू होती है इनके माता पिता का नाम लिखा है तो प्रमेश्वर ने स्विम्हाकर के वो सिंपल लेंग्वेज में साधान भासा में कहा था अक्सर पुरस एक पेड है निरंजन वाकी डार और तिन्नों देवासा खा है ये पात रूप संसार गीता जिद्ध है नमर पंद्रा के पूरे विवरन को एक संटेंस में अमरत्वानी में एक सलोक में एक दोहे में मालिक ने बोल दिया कोड़ वर्ड है ये तो उटा लटका हुआ संसार रूपी वरक्स उपर को जड़ है नीचे को तीनों गुन रूपी साखा और जो संसारोपी वर्क्स के सभी भी भाग बता देगा गीता अध्याय नंबर पंदरा के स्लोक नंबर एक मैं सफ़श्ट गया है कि वहेद वित वो वेद के तात्प्रिये को जानने वाला है वो तत्वदर्सी संत है वो है वास्तों में विद्वान पुरुष तो परमेश्वर ने बता था अक्सर पुरुष एक पेड़ है निरंजन वाकी डार और तिनो देवा साखा है ये पात्र उसंसार अब परसंग चल रहा है तीन परभू है शर पुरुष सर बर्हम कहो सर पुरुष कहो अक्सर पुरुस कहो अक्सर ब्रह्म कहो परम अक्सर पुरुस कहो परम अक्सर ब्रह्म कहो ये तीन है अब सिधी भासा में बताते हैं कि सर ब्रह्म सर ब्रह्म कहो चे ब्रह्म कहो क्योंकि ब्रह्म नाम से परसिद हो गया उपमा से लेकिन फिर अक्सर ब्रह्म कहना पड़ा अक एक सरब्रहम, एक अक्सरब्रहम, एक परमक्सरब्रहम, इन ही को दूसरे सब्दों है, सरपुरस, अक्सरपुरस और परमक्सरपुरस, तो सरपुरस जो है ये ब्रहम है, और अक्सरपुरस है ये परब्रहम है, और परमक्सरपुरस है ये परमक्सरब्रहम यानि पूर्ण ब्र में पूर्ण प्रमात्मा कम्प्लीट गॉड है तो गीता जिद्ध है नंबर पंदरा के स्लोक नंबर एक से चार में कहा है कि जब तत्व दस्ति संत मिल जावा है वो आपको संसार रुपी वर्क्सकेश सभी भाग बतावगा तो उसके पस्तात परमेश्वर के उस परमपज की खोज करनी चाहिए जहां जाने के बाद सादक फिर लोटकर कभी संसार में नहीं आते गीताजी दहर नमर पंदरा के सलोक 16 और 17 में तीन पुरुष बताए हैं सर पुरुष अक्सर पुरुष इन दोनों के लोग में इनके अंतरगत तथा ये स्वम सभी नासवान है जीव आतमा सभी की अमर होती है कुट्य गधे से लेकर देवताओं तक भी आतमा अमर है लेकि गीताजी दहर नमर पंदरा के सलोक 17 में तुरंत ही कहा है कि उतम पुरुष है तुवने पुरुष माने परमातमा है पुरुष उतम पुरुष सरेष्ट परभू तो कोई और है इन दोनों से कोई और है सर पुरुष और अक्सर पुरुष से भी अन्य है भिन्य है और वही प्रमात्मा कहलाता है और वही तीनों लोकों में प्रवेश करके सब का धारन पोशन करता है यानि वो ओराल कंट्रोलर वो मूल है संसार रूपी वरक्स की वो मूल है जड़ है जड़ से पूरे पेड़ को आहर प्राप्त होता है खुराक मिलती है तो पुन्यात्मों वो परमकसर ब्रह्म जो है वो है पुर्शोतम अब यहां थोड़ा संका जाती है भकतों के अपंदर में जाएके अठारने स्लोक में यह गीता ग्यान दाता यह सरपुरुस है यह सर ब्रह्म है यह क्या कह रहा है कि मैं जितने मेरे अंतरगत 21 ब्रह्मांड में प्राणी है चहे वो जीवात्मा रूप में है या चहे वो सथूल सरीर में है देवता तक है इनसे मैं तगड़ा हूँ इनसे मैं स्रेष्ट हूँ सक्ति साली हूँ इसलिए लोक वेद के आधार से मैं पुरशोतम परसिध हूँ आएम नोड़ पुरशोतम यह कहता है कि मैं वास्ताव मैं पुरशोतम नहीं हूँ क्योंकि उत्तम पुर्शे तू अन्ये प्रमात्मा इति उदारते यह लोक तर्मावी अवे इस्वरे वो तो 15 में दाय के 17 में सलोक में ये खुद बोल चुका है कि पुरसोतमता कोई अन्य ही है और उसके लिए इसने ओप्सन छोड़ दिया चोथे दय के 34 में स्लोक में कि उस तत्व ग्यान को जो चोथे दय के 32 में स्लोक में जिसके विशेम कहा है उस ग्यान को तु तत्व दर्शी संतों के पास जाकर संभंज वतत्व दर्शी संत प्रसन हो करके तुझे उस प्रमात्म तत्व का ग्यान करावेंगे इसे सिद्ध है कि गीता ग्यान दाता प्रमक्सरवर्म से प्रिचित नहीं है उसके complete knowledge से वो प्रिचित नहीं है अब यहां क्या बता रहे हैं कि पंदर में अज्धाय के ठारने से लोक में वो इसलिए कह रहा है कि मैं तो लोक वेद के आधारत है जैसे यह रिसी महरिसी और यह नकली गुरू जितने थे यह कहा करते पहल तो और में अविष्णों मैं इसको supreme power फिर बता हूं है तो वेद अपर आधारत है वो कहतेते भू सुप्रेम power तो यह लोक वेद था यह यथार से ग्यान नहीं था शोक वेद के आधार से जो केता है गीता ग्यान दाता कि मैं पुर्शोतम लोक वेद क्या दार्शे परशित हूँ मैं पुर्शोतम नहीं हूँ पुर्शोतम तो पंदर में दैगे, सतर में सलोक बता दिया तो परसंग्डो चल रहा है कुनात में अब तीन परफु स्ध होगे और हमारे पवितर सद्गरंथ यही समर्थन दे रहे हैं, यही परमान दे रहे हैं गीता जी दैनमर पंदरा के सलोक नमर एक से चार सोला सतरा में सरपुरुस कहो चे सरब्रहम कहो अक्सरपुरुस कहो चे अक्सरब्रहम कहो और पुर्शोतम कहो चे परम अक्सरब्रहम कहो ये तीन पर भूने अब इस सरपुरुस अर्थात सरवर्हम यानि काल जोत नरंजन के 21 विर्मांड है और ये परतेग विर्मांड में एज ये मुख्य मंत्री रोल करता है और इसके तीन पूतर है रजगुन विर्मां सत्कुन विश्णु तमुर्शु जी ये एक विभागिये मंत्री का रोल करते हैं अन्य देवताओं को भी यहां पद्वी दे रखी है जैसे जल का देवता वरुन कहलाता है धन का देवता कुवेर कहलाता है वो अलग से बना रखे हैं जैसे इंचार्ज बना जिया करते हैं आये सत्र के अधिकारियों को ऐसे समझो तो यह ब्रह्म जो है 21 ब्रमांड का ओर आल कंट्रोलर है केवल एक ब्रमांड में ब्रमा विश्णो महिस जी एक एक भी भागिये मंत्री अउनली एक ब्रमांड में और इस अक्सर ब्रह्म के साथ संख ब्रमांड है नील पदम संख और परम अक्सर ब्रम के यह है ओराल कंट्रोलर असंख जिनकी गिंती नहीं हो सकती और वो प्रमात्मा कहां रहता है? वो सत्लोक में रहता है, सनातन प्रमधाम में रहता है, सास्वत सथान में रहता है सासवत सथान उसे कहते हैं जिसका कभी नास ना हो निरंतर रहने वाला सदा रहने वाला और अविनासी परमक्सर परुष परमक्सर ब्रहम भी उसी को कहते हैं जिसका कभी नास ना हो श्री बिर्माजी, श्री विश्मुजी, श्री शिवजी तिनु नासवान है ये ब्रम गीता ग्यान दाता, ये स्वम भी नासवान है ये गीता जे दह नंबर चार के स्लोक नंबर पांस में और नौ में गीता अज़ दह नंबर दो स्लोक बारा में गीता जिद्धाय नमबर दस लोक दो में ये स्विम स्विकार करता है कि मेरे भी जनम मर्तु होते हैं हर दुन तेरे भी होते हैं तुझे ग्यान नहीं मुझे ग्यान है गीता जिद्धाय नमबर दस के सलोक नमबर दो में ये स्विम कहता है कि मेरी उत्पति को ने तो देवता जानते हैं ना ये सद्ध पुरस जानते हैं ना कोई रिसी जानते हैं क्योंकि ये सभी मेरे से ही जनमे हैं क्योंकि ये सब का जनक है 21 बर्माण में जितने भी प्राणी हैं इसने इन सब को यह सथूल शरीर में जखड़ा है तो बिर्महा विश्णो महेज भी इसके पूतर है अन्य देवता भी इसी चे अन्य विवस्था से जैसे आगे देवता और रिशियों से इन ही का जनम भुआ तो ये कहता है कि मेरी उत्पत्ती को ये नहीं जानते, क्योंकि पिता की इस उत्पत्ती जनम संतान नहीं बता सकती, लेकिन दादा जी बता देते हैं, तो उस दादा जी ने, यानि सब के मालिक ने, सब के जनक ने, कबीर परमेश्वर जी ने, आकर कि ये सब की उत्पत्ती ब और यही हमारे सद्गर्णत भी परमान करते हैं, यह स्वम भी स्विकार करते हैं, गीता प्रेस, गोरकपुर से प्रकासित, शरी देवी भागवत, तीसरे सकंद, केवल हिंदी मोटा टाइप के प्रिष्ट नवर 123 पर, विश्णु भगवान स्वम स्विकार करते हैं, कि अपन और संकर हैं, हम आप ही से विद्मान हैं, हमारा तो जनम और मरतू होता है, हम अविनासी नहीं हैं, बताओ, और यह नकली काया करते हैं, यह स्वम स्विकार कर रहेंगा, हमारा जनम मरतू होता हैं, कॐ है माता, ये धी विष्णु जी भी आप से जनमे और बिर्माजी की भी आप ही जननी तो क्या मैं तमोगनी लीला करने वाला संक्र आपकी संतान नहीं अर्थात मेरी भी माता तो मही हो अपने अत्मों ये बिर्माजी विष्णु महेश स्विकार कर रहे हैं मारी जनम मरत्य होती है और ये जुठे नकली गुरू सद्गरंतों से एप्रिचित लोक वेद सुनाने वाले कहा करते थे ये अजरु अमर हैं इनके कोई माता पिता नहीं है उदर से ये ब्रहम गीता ग्यान देते हुए कह रहा है स्रीकर्शन जी मैं प्रवेश करके ये काल सर और अक्सर पुरुष भी नासवान है क्योंकि गीता जी अध्धाय नमबर पंद्रा के स्लोक नमबर सोला में सप्रश्ट कर दिया के सर पुरुष और अक्सर पुरुष ये इस परत्वी वाले लोक में ये दो भगवान हैं दो प्रवु हैं पुरुष महने प्रवु स्वाम 21 ब्रमांड काल के ब्रम के सरपुरुष के और साथ संग ब्रमांड अक्सर पुरुष के ये सारे एक ही तत्व से बने हैं इसलिए सारा एक लोग कहलाता है एक टाइप का लेकिन आगे भी भागें जासे अप्रत्वी है ये पूरा एक लोग है और एक ही जैसा मैट्रियल है इसके उपर तो इसमें अपनी अपनी कंट्रीज ने बाउंडरी बना रही है वो अलग बात है तो ऐसे ही 21 ब्रमांड की बाउंडरीज इसकी है सरपुरुष की और जो साथ संग ब्रमांड है ये अक्सर पुरुष के दोनों इस लोक में यानि इस परच्वी वाले लोक में जो परच्वी ततों से बने हुए हैं ये समझो तो ये ये कहता है ये दो भगवान हार इन दोनों ही नासवान है ये भी नासवान, इनके अंतरगत प्राणी भी नासवान केवल जीव आत्मा सब की अमर है फिर इसलिए पंदर में दैके सतर में सलोक में कहा है कि उत्तम पुरुष है तु अन्य पुरुषवतम उत्तम-पुरुष पुरुषवतम यानि सर्वस्यष्ट परमातमा यह तो कोई अन्य ही है और वही तीनों लोग को प्रवेश करके सब का धान कोशन करता है वह है अविनासी भगवान तो इसे ये अक्सर पृस्वी नासवान लेकिन परम अक्षर परम ये अविनासिय और वो कहां रहता है तीशरे मुक्ती घाम में सतलोक में रहता है वो सासवत सथान है, सनातन परमधाम है, गीता ग्यान दाता, गीता जिद्ध है नमर 18 के, स्लोक नमर 62 में कहता है, अरजुन तु सर्वभाव से उस परमेश्वर की सरनमजा, उसकी करपा से तु परम स्यानती को और सनातन परमधाम को प्राप्त होगा, अब गीता ग्यान दाता स्विकार कर रहा है, कि तेरे और मेरे बहुत जनम हो लिए, तू नहीं जानता, मैं जानता हूँ, आठ में ध्याय के, एक सलोक का उत्र, आठ में ध्याय के, तीसरे सलोक में गीता ग्यान दाता कहता है, कि वो परमकसर बर्म है, जो अरजुन ने पूछ कि साथ में धाय के उनतिसमे सलोक में जिस तत्वर्म के बारे में आपने कहा है वो किम तत्वर्म तो आठ में धाय के तीसरे सलोक में गीता ग्यान दातान का परमकसर ब्रम है अब आठ में जाए कि पांच और साथ सलोक में गीता ग्यान दाता कहता है कि तुम मेरी भगती कर मुझे ही प्राप्त होगा मेरा एक ओम नाम है आठ में जाए कि तेरे में सलोक में का कि मेरा क्यों एक ओम नाम है मुझ ब्रम का और युद्ध भी करना पड़ेगा, युद्ध भी कर और मेरा सम्रण भी कर कहने का भाव यह है कि ब्रह्म की साधना से इस सरपुरुष की साधना भक्ती से गीता ग्यान दाता की भक्ती से शानती नहीं हो सकती युद्ध भी करना पड़ेगा और युद्ध करना पड़ेगा शान्ती तो गई बाडम है तो यहां कहता है कि तुने मेरी सरण में रहना तो युद्ध करना पड़ेगा शान्ती नाम की चीज नहीं तेरी विजनमर तू मेरी विजनमर तू रहेगी और पहले भी हुई है इसलिए पंधर में जाय के एक से चार में कहा कि जब तत्व दर्सी संग तुझे मिल जा उसके पस्ताथ परमेश्वर के उस परमपत की खोज करनी चाहिए जहाँ जाने के बाद फिर लौट कर कभी संसार में नहीं आते है और उसी परमेश्वर की भगती करो अन्य की नहीं जिस परमात्मा ने सुरे संसारूपी वर्क्स की रतना की है यानि जो और आल कंट्रोलर और सब का सिर्जनार वो उस परमात्मा की भगती करो तो यहां अठार में दैके वैसेट में स्लोग में फिर उसने दो राया है कि अर्दुन्तु सर्वभाव से उस परमक्सर बिर्म की सरनमजा उस परमेश्वर की सरनमजा जिसके करपा से तो परमस्यानती को और सनातन परमधाम को प्राप्त होगा अब ये बिर्म कहां रहता है बिर्म लोग में शिरी देवी भागवत गीता प्रैस गोरुपुर्श परकासित केवल हिंदी वोटा टाइप के प्रैस नमबर पान सो बैस सट और तरे सट पर शिरी देवी जी हिमाले राजा को ग्यान दे रही है और कह रही है कि मैं केवल बिर्म को जानती हूँ बिर्म से उपर कोई बगवान नहीं उस बिर्म का ओम नाम है बिर्म की बक्तिकर वो बिर्म लोग में रहता है तो बिर्म लोग में चला जागा गीता जिद्धा नमर आठ के स्लोक नमर सोला में कहा है कि ब्रम लोक परियंत ये सभी पुन्रा वर्ती में हैं वहां गए हुए प्राणियों का भी जनम और मर्टू होता है तो ये गीता ग्यान दाता है इसलिए यह सपष्ट कर रहा है ये दि तुझे प्रमशान्ती यानि पूर्ण सुख चाहिए तो उस परमेश्वर की सरनमजा है और गीता जी अध्याय नुबर अठारा के है ये अन्तिम सलोक हैं 61 से लेकर और 66 तक आगे भी है 78 नुशी तक लेकिन इन में निसकर्स है और गीता जी का निसकर्स निकाल के दे दिया इस गीता ग्यान दाता ने गीता जाय नुबर 18 के सलोक नुबर 62 में ते सपस्ट कर दिया कि यदि तुने सानती चाहिए और पूर्ण मोक्स चाहिए तुस परमेश्वर की सरनमजा अठार में जाय के 63 में सलोक में कहा कि अरदुन अब ये गुपत से गुपत ग्यान गीता वाला मैंने तुझे दे दिया अब इसको समझ कर जैसे तेरी समझ में आवे वो कर ले जो तने ठीक लगे मेरी सरनमे रेना है तो उठा लट उठा थियार हो खड़ा और मार गद्दाए गद्द और उसकी सरनमे जाना है तत्वदर्सी संथ खोज ले यदि उस परमेश्वर की सरनमे जाना है जहां जाने के बाद फिर जनम मरतों नहीं होता परमस्यानती प्राबत होती है मों उससे परिचित नहीं उस ग्यान से तोथे दैके चौटीस में स्लोक में सफष कर दिया उन्तत्वदर्सी संथ खोज कर ले अब यहां सफष कर दिया ठार में जाए के त्रेशट में स्लोक में के ये गुपत से गुपत गीता वाला रहसे में ग्यान मने तरे को दे दिया अब तेरी समझ मावब वो कर ले मेरी संथ में रहना है या उसकी सर्ण में जाना ये फैंस लाकर और कहता है फिर तोफ सेट में सलोक में तुरंद फिर कहता है कि एक और गुप्ट से गुप्ट बताता हूँ कि मेरा पुज देव भी यही है जो अठार में जाए कि बेशिट में स्लोक में जिस के बारे में मैं कह रहा हूँ ये मेरा भी इष्ट देव है इष्टम असी बेदर्धम ये मेरा भी पक्कम पका पुझ्य देव है और प्रमेश्वर श्वेमागर कहते हैं गोर्खनाथ जी को कबीर साहिब कहते है जोद शुरूपी अलग नरंदन ये भी दरता है ध्यान हमारा ये भी हमारी पूजा करता है लेकिन जैसे ये करता है उसे इसावसिस को हम ही देते हैं भक्ती सक्ती जो थोड़ा बहुत ये गुजारा इसका चल रहा है 21 वर्मांड का जैसे आपने गीता जी देह नमर पंदरा के स्लोक नमर सतरा में पढ़ा के उत्तम पुरसातु अन्य प्रमातमायती उधारते ये लोक तर्मावी सेवे बरती अवे इसवरा है यानि स्रेष्ट प्रमातमा सर्वसक्तिमान परभू तो कोई और है और वही तीनों लोकों में प्रवेश करके सब का धार्ण पुश्ट रहता है वो मूल रूपी भगवान है उत्तम में जाय के एक में से लेकर चार में यही प्रमान है कि उपर को जड़ वो तो पूर्ण प्रमकसर ग्रमा है जड़ यानि सब प्राणियों को जिससे आहर प्राप्त होता जिससे सकती प्राप्त होती है जिससे भगती प्राप्त होती है तो यहां भी वो खुद कहता है कि मेरा भी वो पूज्य देव है अब अठार में जाय के 65 में स्लोक में गीता ग्यान दाता कहता है कि तुम मेरा भगत बन मुझे नमस्कार कर नो डाउट तुम मुझे ही प्राप्त होगा बिल्कुल जहां असा तावासा होई मन कर्म वचन सुमरियोस होई प्रमातमा भी कहते हैं और गीता जिद्धान बराठ के प्रमातमा कबीर प्रमेश्वर जी भी कहते है कि जहां आसा तावासा होई और मन कर्म वचन सुमरियोस होई जिसमें आपकी आस्था रहेगी वही तरह निवास होगा वही तरह जाना होगा अठार में जाए कि पैस्ट में स्लोक में ये फिर कहता है कि तुने मेरी सर्ण में रहना है तो मुझे नमस्कार कर और मुझ में मनवाला हो मुझ में भावित रहे अन्य देवताओं की पूजा भी ट्याग दे उसकुछ नहीं करना है तो नो डाउट नी संदे तो मुझे प्राप्त होगा अंडर्स्टूड फिर अठार में देखे छैसेट में सलोक में फिर कन्सेट कलियर कर दिया गी तागे अन्दाताने यदि तुने उस परमक्सरब्रहम की सर्ण में जाना है इन अन्वाद करता हुना ग्यानियों ने आना कर दिया यह गल्द कर रखा अनरत कर दिये इनों ने तो यह कहता है कि उसकी सड में जाना है तो मेरे सतर की जो पूजाएं वो धार्मिक जितनी किरियाएं हैं वो सर्वे धर्मान परितजमाम मेरे सतर की सभी पूजाएं जिसे गिता जिदह नुम्र 17 के स्लोक 23 में कहा है ओम तत सत इती निर्देश है पर मुने तिरे विज़ा समरता है उस परम अक्सर ब्रहम के पाने का यह तीन मंतर की मजदूरी है तीन मंतर की ओम तत सत और नथिंग एल्स निर्देश कारता है फाइनल फैसला अगरम अगरम नहीं ओम ता सर पुरुष का और यह तत सांकेती का यह अक्सर पुरुष का और सत यह भी सांकेती कोड बरड़ है यह परम अक्सर पुरुष का इन सब का मंतर है इनकी मजदूरी है कमाई करनी है इनके और इस बगती की कमाई से बल से हम सत लोग जाएंगे तो ये कहता है कि मेरे सतर की जो ओम नाम की जाब तू करेगा ओम तो बिर्म का जाब है तो ये सब मुझे ट्याग देना हम क्या करते रहे अभी तक ये रिसी बहर रिसी अंजान पड़े में बिर्म साधना करके ओम नाम का जाब जब करे ब्रहम लोक में चले गए, वह महास्वरग हैं, उसमें बहुत ज़्यादा बकवादे हैं, और अपने ही पुंजी को वहां नस्ट करके, और खाली होके फिर पसुयोनियोम आ गए, हम ओम नाम की कमाई यहां बरबाद करते रहे इसके रेस्टोरेंट में, अब यह कहता है कि में रही रख सकता तू फरी हो जागा, तो पुन्यात्मों वो परमेश्वर कबीर देव जी पूर्ण ब्रह्म हमें यही बताने आये हैं, यही बताने आते थे, रगवेद मंदल नमबर नौ और सुक्त नमबर छ्यासी के मंतर चब्विस सताइस में, रगवेद मंदल नमर न हैं, रगवेद मंदल नमबर नौ, सुक्त नाइन्टी सिक्स, यानि च्छानुएं के मंतर सोला से इकिस तक, रगवेद मंदल नमबर नौ, सुक्त नमबर बीस मंतर एक में, रगवेद मंदल नमबर नौ, सुक्त नमबर एक मंतर आठ नौ में, और भी अनेक सिथानों पर है ये परमानित किया गया है कि वो परमक्सरब्रम जो पूर्ण परमात्मा है वो सतलोक में तीसरे मुक्ति धाम में रहता है वहां से गती करके आता है अपनी नेक आत्माओं को मिलता है अथी आत्माओं को मिलता है उनको ग्यान से परीचित कराता है फिर वो संप जो है प्रमात्मा की महिमा को अन्य को सुनाते हैं उन में से किन किन महापुरसों को प्रमेश्वर मिले कलियूग के अंदर आपको धार्ण देते हैं सत्यूत रेता थरयाद नहीं होंगे अब कलियूग में आदनिय धर्मदास साहिब जी उस नेक आत्मा को प्रमेश्वर स्वेम आकर मिले परमकसर पुरस सत्पुरक और आदनिय मलुकदास जी अरोडा थे खत्री थे जाती से उनको आकर के प्रमेश्वर स्वेम मिले आदनिय दादू साहिब जी को वो परमेश्वर स्वेम परमक्सर पुरुष परमक्सर ब्रहम स्वेम गती करके सत्खंड से सत्लोग से सास्वत सथान से आकर करके वहां उनको मिले उनसे ग्यान से प्रिश्वर करा आदनिय नानक साहिब जी को उस नेक आतमा को सत्पुरुष प प्रमेश्वर की भहिमा का गुनगान किया आदनिय गरीबदास साहिब जी गाउं छुडानी जिला जजर हरियाना के अंदर वो प्रमात्मा स्वेमा करण को मिले खेतों में जंगल में जब वो गउच रा रहे थे दस वर्स के बालक थे